सुप्रभात बच्चों, मैं Montbretia की शिक्षिका हूँ। तो बच्चों, आज मैं आप सभी को, यानी आप सभी का बुक वर्क करवाऊंगी, ch-5 सोनाली का पत्र। आप लोग ch-5 सोनाली का पत्र निकालिए और पेंसिल भी साथ लेकर बैठ जाइए।
पिछले वीडियो में हमने आप सभी को पेज नंबर 44 और किसी का ए ट्वेंटी एट, किसी का पेज 45 और ए ट्वेंटी नाइन, ये दोनों वर्क, दोनों पेज का वर्क मैं करा चुकी हूँ, है ना। यहाँ देखिए, सही उत्तर पर सही का निशान लगाएं और इसमें वाक्य पढ़कर सही और गलत का निशान लगाएं, है ना। यहाँ तक मैं करवा चुकी थी और इसको पढ़ने दी थी, पर्यायवाची शब्द और विलोम शब्द, है ना। अब यहाँ देखिए, एक वचन बहुवचन। किसी एक चीज़ को हम एक वचन कहते हैं और एक से दो, तीन, चार, पाँच हो तो क्या कहते हैं, बहुवचन। जैसे देखिए, एक वचन में क्यारी है, बहुवचन में क्या हो जाएगा, क्यारियाँ। एक वचन में सहेली, बहुवचन में सहेलियाँ। सिर्फ आप लोग ध्यान दीजिए, इसमें सारा बड़ी की मात्रा है, लेकिन जब हम बहुवचन बनाएंगे ये सारा बड़ी छोटी की मात्रा में बदल जाएगा, है ना। और उसके बाद बगल में क्या लिखेंगे, यो में आकर या और चंद्रबिंदु। जैसे सहेली का सहेलियाँ, स हमें की मात्रा, ल में छोटी ई, य में आकार और चंद्रबिंदु, सहेलियाँ। वैसे ही लड़की का लड़कियाँ, ल ड़ के नी-, ड के नीचे बिंदु ड़, क में छोटी ई, या यानी या, य में आकार और चंद्रबिंदु, लड़कियाँ। तितली का क्या होगा, तितलियाँ, त में छोटी ई, त, ल में बड़ी ई, सॉरी ल में छोटी ई, य में आकार और चंद्रबिंदु। ये क्या हुआ, बहुवचन। इसको भी हम लोग बहुवचन कहते हैं। क्यारियाँ क्यारियों, सहेलियाँ सहेलियों, लड़कियाँ लड़कियों, तितलियाँ तितलियों। इसमें क्या करना है आपको, स हम ए की मात्रा हे, ल में छोटी ई, य में ओ की मात्रा और बिंदी, है ना, बहुवचन है ना, सब में क्या लगेगा, ओ की मात्रा के साथ बिंदी, है ना। क्या है, सहेली सहेलियां सहेलियों, लड़की लड़कियां लड़कियों, तितली तितलियां तितलियों, है ना बच्चों। अब आइए पेज नंबर 46 किसी का है और किसी का ए थर्टी। यहाँ देखिए बहुत इजी है, है ना। क्या है, रेखा खींचकर जोड़े बनाइए, यानी रेखा खींचकर जोड़े बनाइए। यहाँ देखिए पिता के साथ क्या है जोड़ा? माता, है ना। अब देखिए नानी के साथ क्या होगा? नाना, सॉरी नाना के साथ क्या होगा? नानी, है ना। दादा के साथ दादी, हाँ, और बेटा के साथ बेटी, है ना, और भाई के साथ बहन। इस तरीके से आप लोगों को मिलाना, ये तो बताना नहीं पड़ेगा, आप लोग खुद मिला लोगे। अब यहाँ देखिए कुछ शब्द है, शब्दों से वाक्य बनाना है। क्या करना है? शब्दों से वाक्य बनाना है। यहाँ देखिए क में क्या है? नमस्ते। नमस्ते लिखकर यहाँ आधा वाक्य बना हुआ है। आधा वाक्य, आधा वाक्य क्या है? नमस्ते के साथ मैंने दादाजी को, इसके आगे आप लोगों को भरना है। प्रसन्न में क्या है? हरे भरे खेत देख कर मन, इसके आगे आप सभी को भरना है। याद का क्या है? मुझे तुम्हारी, इसके आगे हम लोग को भरना है। सहेली, सहेली का क्या लिखा हुआ है? तुम मेरी सबसे अच्छी। गांव का क्या लिखा है? मुझे अपना गांव। अब देखिए हम इसको आगे क्या भरे हैं इस वाक्य में, इस वाक्य को कंप्लीट करने के लिए, पूरा करने के लिए। नमस्ते का, मैंने दादाजी को नमस्ते किया। पूर्ण विराम यहाँ लास्ट में दिया हुआ है, इसलिए मैं पूर्ण विराम नहीं दे रही हूँ, है ना। समझो इसका ही पूर्ण विराम। हो सकता है लंबा सा कोई वाक्य बनाओ तुम लोग अपने मन से, अपने मन से भी बना सकते हो, लेकिन स्पेलिंग सही होना चाहिए। यहाँ देखिए प्रसन्न का, हरे भरे खेत देखकर मन प्रसन्न हो गया, है ना। अब यहाँ देखिए याद, मुझे तुम्हारी बहुत याद आती है। यहाँ देखिए सहेली, सहेली का क्या है? तुम मेरी सबसे अच्छी सहेली हो। ठीक। अब देखिए गांव, गांव का क्या है? मुझे अपना गांव बहुत पसंद है, है ना। अब आ जाइए नीचे, यहाँ देखिए क्या है?
विशेषण यहाँ है आप, अब आप दिए गए संज्ञा शब्दों के साथ एक एक विशेषण लगाइए। बस मैं यहीं तक बता रही हूँ। पिछले वीडियो में मैं आपको संज्ञा और विशेषण के बारे में समझाऊंगी और आगे लिखाऊंगी। तो बच्चों आज आप पेज नंबर 46 और किसी का ए थर्टी में इसको अच्छी तरीके से सुंदर हैंडराइटिंग से लिखोगे।
बच्चों, मैं आज आप सभी को होमवर्क क्या दे रही हूँ, ch-5 का पेज नंबर किसी का 44, 45 है और किसी का ए ट्वेंटी एट, ए ट्वेंटी नाइन। जो पिछले वीडियो में मैं कार्य कर, करवाई थी उसी को आप सभी अच्छी तरीके से याद करोगे, है ना। गुड बाय बच्चों।